दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बिहार बोर्ड 12th मैथ का जो एग्जाम हुआ है 2 फरवरी को, और उसमें 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया है, जिसमें से आप लोगों को 50 क्वेश्चन का आंसर देना था। लेकिन आज के इस वीडियो में हम सभी 100 क्वेश्चन का 100% सही आंसर आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं। तो आप लोग आज के इस वीडियो से ज़रूर आप लोग मिला लीजिए कि आखिर आप लोग कितना सही बना करके आए हैं और कितना गलत बना करके आए हैं। हम जानते हैं कि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट पहले ही अलग अलग वीडियो से मिला चुके होंगे, लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि यूट्यूब पर सभी वीडियो में अलग अलग जो है बताया जा रहा है, कोई कुछ बता रहा है, कोई कुछ बता, गलत सलत कुछ भी बताया जा रहा है। लेकिन आज के इस वीडियो में आप लोगों को 100% सही आंसर मिलेगा, एक भी क्वेश्चन का गलत आंसर आपको नहीं मिलेगा। तो आप लोग इस वीडियो से एक बार जरूर मिला लीजिए ताकि आपको पता चल सके कि आखिर आपने कितना सही बना करके आया है और कितना गलत बना करके आया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो है वो आपका कोड आई का जो है सेट सेट आई है। आपके पास कोई भी सेट है तो आप मिला सकते हैं, क्योंकि हम आपको क्वेश्चन के साथ जो है आंसर बताएंगे। तो आप लोग वीडियो को रोक रोक करके और आंसर लिख लीजिए और फिर फिर जो आप मिला लीजिएगा कि आखिर कितना आप लोगों ने सही बना करके आया। तो चलिए शुरू करेंगे, ज़्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे हम लोग, ताकि आपका कम से कम टाइम जो है लगे और केवल क्वेश्चन देखेंगे और उसका आंसर देखते चलेंगे। डिस्कशन यहाँ पर हम लोग नहीं करेंगे, फास्ट में देखते चलेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है cos inverse one minus x square बट्टे वन प्लस एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा। तो एक का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, that means याद रखेंगे टू टेन इनवर्स एक्स यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखेंगे यहाँ पर आपके दो नंबर क्वेश्चन को पूछा जाए कि तीन साइन इनवर्स एक्स बराबर कितना होगा। तो दो का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो भी आपका सी ऑप्शन से होगा, साइन इनवर्स तीन एक्स माइनस चार एक्स क्यू यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। मिला लीजिए फास्टली आप लोग ताकि आपको पता चल सके कि आप लोगों ने कितना सही बना करके आया है। तीन नंबर क्वेश्चन है कि tan inverse minus one by root three का मान क्या होगा। तो तीन का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, माइनस पाई बाई सिक्स आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए और चार नंबर क्वेश्चन को देखिए, पूछा जा रहा है sine into sine in sine into sec inverse x plus cosec inverse x का मान क्या होगा, ये आपको बताना है। तो चार का डी ऑप्शन आप याद रखेंगे एक होगा, कितना होगा एक, यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, पाँच नंबर क्वेश्चन को देखिए। पाँच नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर जो है आपसे पूछा जा रहा है कि two tan inverse one by three plus tan inverse one by seven का मान क्या होगा। तो पाँच का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, that means याद रखेंगे पाई बट्टे फोर आपका सही आंसर हो जाएगा। छः नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है कि सारणिक इतना का मान है, तो इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा तो छः का जो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा वो बी होगा, that means याद रखेंगे जीरो यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप जैसा कि जानते हैं कि इस बार बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है, इस तरह का क्वेश्चन किसी बार भी नहीं पूछा जाता था, तो बहुत आसान क्वेश्चन आप लोगों को पूछा गया और आगे भी आप लोगों को अगले जितने भी सब्जेक्ट बचे हैं उसका भी कुछ इस टाइप का ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आपको सात नंबर क्वेश्चन है कि सारणिक, यहाँ पर देख सकते हैं कि one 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 A B C B C A, इसका जो मान है ये आपको बताना है। तो सात का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, इसका मान जीरो हो जाएगा। कितना हो जाएगा? जीरो, ठीक है। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन देखिए, सारणी कितना का मान है, सात ग्यारह तेरह, तो आठ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जो है हो जाएगा वो आपका बी हो जाएगा, छत्तीस ये आपका यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर हो जाएगा। आप लोग अगर फास्ट है तो आप लोग वीडियो को रोक करके या फिर वीडियो के स्पीड को स्लो करके आप देख सकते हैं, हम फास्ट में बताते जा रहे हैं ताकि आपका कम से कम समय लगे। नौ नंबर, यदि ए बराबर इतना वन माइनस वन वन और प्लस वन, तो ए क्यू का मान आपको बताना है। तो नौ का यहाँ पर आपका जो है ए ऑप्शन सही होगा, तीन ए यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए दस नंबर क्वेश्चन को देखिए, पूछा जा रहा है कि आव्यूह A H G H A B F G F C हैं, ये किस प्रकार का आव्यूह है। तो दस का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, याद रखेंगे सममित आव्यूह है, ये आप याद रखेंगे। इंग्लिश वाले भी जो ऑप्शन हिंदी में सही है वही ऑप्शन इंग्लिश में भी सही होगा, तो अगर इंग्लिश नहीं बोले तो इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। अवकलन समीकरण d x y plus d y d x बराबर जीरो का हल है। तो ग्यारह का यहाँ आप, आपका सी ऑप्शन है, बिल्कुल ही सही होगा। यहाँ पर ग्यारह का सी ऑप्शन आप याद रखेंगे, एक्स वाई बराबर के आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन को देखिए, वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए ताकि आपका एक लाइक जो हमारे काम का ही होता है। बारह नंबर क्वेश्चन है कि अवकलन समीकरण d sorry y d x minus x d y बट्टे डी वाई स्क्वायर बराबर जीरो का हल क्या होगा। तो बारह का सी ऑप्शन आप याद रखेंगे, एक्स बट्टे वाई बराबर के आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन देख लीजिए। तेरह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि अवकलन समीकरण d y by d x plus p y बराबर क्यू समाकलन गुण है, इसका समाकलन गुण क्या है। तो तेरह का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे integration E P D x यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं आपके चौदह नंबर क्वेश्चन को। चौदह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि vector j into vector k cross i बराबर क्या होगा। तो चौदह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका बी होगा, that means याद रखेंगे एक, कितना मान होगा इसका, एक होगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछ रही है कि vector x vector y into vector z बराबर क्या होगा। तो पंद्रह का फिर से यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, याद रखेंगे वाई एक्स जेड वेक्टर आपका सही आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन सिंपल है, पूछा जा रहा है कि d y d x into आप देख सकते हैं d y d x e to the power x और x to the power three का मान क्या होगा। तो सोलह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, that means यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तीन एक्स का एक्स स्क्वायर और ई के पावर एक्स और एक्स का पावर थ्री यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन को देखिए, सत्रह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि d by d x log three x का पावर लॉग थ्री का पावर एक्स, इसका वैल्यू क्या होगा। तो सत्रह का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन जो है सही होगा, लॉग थ्री आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और अठारह नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, पूछा जा रहा है कि d by d x into one by sine x plus e x का मान e to the power x है, इसका मान क्या होगा। तो अठारह का सी ऑप्शन आप याद रखेंगे, minus cosec x into cot x plus e to the power x आप याद रखेंगे। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन को देखिए, फास्टली मिलाते चलिए, आप लोग जो है वीडियो को रोक करके या फिर लिखते चलिए ताकि आप जो है देख सकें कि आपका कितना सही आंसर बना के आप लोगों ने आया है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि vector k into vector i into vector j बराबर क्या होगा। तो उन्नीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका ए होगा जीरो, वेक्टर जीरो यहाँ पर आपका सही आंसर, वेक्टर ओ आप याद रख सकते हैं। चलिए बीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है कि इंटीग्रेशन लॉग डी एक्स बराबर क्या होगा। तो बीस का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, देखेंगे एक्स लॉग टू प्लस के आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन को देख लीजिए, पूछा जा रहा है कि अंतःखंड के रूप में तल का जो है मानक समीकरण होता है। तो इक्कीस का बी ऑप्शन आप याद रखेंगे, x by a plus y by b plus z by c बराबर वन आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। बाईस नंबर पूछा जा रहा है कि मूल बिंदु से बिंदु माइनस तीन माइनस चार कॉमा माइनस पाँच की दूरी क्या है। तो बाईस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, that means याद रखेंगे पाँच रूट दो आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर आपके तेईस नंबर क्वेश्चन को, ध्यान से समझिए। तेईस नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि बिंदु यहाँ पर आपको दिया गया माइनस चार कॉमा माइनस तीन कॉमा सात और माइनस एक कॉमा एक कॉमा माइनस पाँच के बीच की दूरी है। दूरी निकालना है दूरी सूत्र से आपको। तो तेईस का जो यहाँ पर आपका सही जो है आंसर हो जाएगा वो बी होगा, याद रखेंगे तेरह, कितना होगा तेरह आप याद रखेंगे। चौबीस नंबर क्वेश्चन देखिए, यदि ए और बी दो घटनाएं हो तो आपको P into A by B plus P into A dash B बराबर क्या होगा ये आपको बताना है। तो चौबीस का जो यहाँ पर आपका सही जो है आंसर हो जाएगा वो आपका बी होगा, that means याद रखेंगे एक, कितना होगा तो एक यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, बी ऑप्शन आप याद रखेंगे। चलिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, d by d x sine two x बराबर क्या होगा। तो पच्चीस का यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो डी होगा, that means याद रखेंगे टू कॉस टू एक्स यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। चलिए छब्बीस नंबर को मिलाइए, पूछा जा रहा है कि d by d x tan k x का मान कितना होगा। तो छब्बीस का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखेंगे यहाँ पर आपके छब्बीस के बाद सत्ताईस नंबर क्वेश्चन को। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि integration x plus two d x का मान क्या होगा। तो सत्ताईस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, याद रखेंगे एक्स स्क्वायर बटे two plus two x plus k आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन को देख लीजिए, पूछा जा रहा है कि integration two three d x का मान क्या होगा।
तो अट्ठाईस का जो यहाँ पर आपका सही जो है आंसर होगा वो बी होगा, याद रखेंगे दो, कितना होगा, दो होगा। उनतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जाए integration pi by two zero cos x d x का मान क्या होगा, तो उनतीस का ए ऑप्शन ही आपका सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और तीस नंबर क्वेश्चन को देखिए, पूछा जा रहा है कि integration sine x into cos x d x का मान कितना होगा, तो तीस का यहाँ पर आपका C option sine square x बट्टे टू प्लस के आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं आपके इकतीस नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि d by d x log root x का मान कितना होगा, तो ये सब डायरेक्ट फार्मूला टाइप क्वेश्चन है। इकतीस का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, देखेंगे वन बाई टू एक्स। बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है कि d square by d x square into sine two x का मान कितना होगा, तो बत्तीस का सी ऑप्शन माइनस चार साइन टू एक्स आप याद रखेंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पर आपके बत्तीस नंबर क्वेश्चन को फास्ट में मिलाते चलिए, क्या दिक्कत है, आप हंड्रेड परसेंट सही आंसर मिला रहे हैं, आपको ये सोचना है। D by d x e to the power x minus a का मान कितना होगा, तो तैंतीस का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन याद रखेंगे e to the power x minus a आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है चौंतीस नंबर क्वेश्चन डी का पावर थ्री है और y बट्टे डी एक्स का पावर थ्री एक्स का पावर फोर, इसका वैल्यू क्या होगा, तो चौंतीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, that means याद रखेंगे चौबीस एक्स, ठीक है। चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन मिलाइए, d by d x into root under x square plus x plus one बराबर क्या होगा, तो पैंतीस का जो यहाँ पर आपका सही जो आंसर होगा वो बी होगा, that means याद रखेंगे, देख सकते हैं बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए मिला लीजिए, आगे बढ़ जाते हैं। छत्तीस, d by d x two e x two e to the power two x, इसका वैल्यू क्या होगा, तो छत्तीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, that means याद रखेंगे four e to the power two x यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाइए और सैंतीस नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, पूछा जा रहा है कि d by d x into log x to the power n, तो सैंतीस का यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो ए होगा, that means याद रखेंगे एक वन बट्टे x to the power n आपका सही आंसर होगा। अड़तीस नंबर क्वेश्चन मिलाइए, पूछा जा रहा है कि यदि a is equal to A B C, B है वन टू थ्री और एफ आपको दे दिया गया है ए बी बी टू और सी टू, तो एफ कैसा फलन है ये आपको बताना है। तो अड़तीस का बी ऑप्शन याद रखेंगे अनैकिक अंतःक्षेपी, अनै अनैकिक अंतःक्षेपी आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन सभी साथ ही मिला लीजिए। उनचालीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर आपसे पूछा है कि यदि एफ आर रिप्लाइज आर, जहाँ एफ एक्स जो है वो थ्री एक्स माइनस चार हो तो एफ इनवर्स एक्स निम्नलिखित में से कौन होगा, तो उनचालीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए ही होगा, याद रखेंगे one by three x plus four आपका सही आंसर हो जाएगा। वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए क्योंकि आपके लिए इतना ही मेहनत किया जा रहा है। देखिए चालीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि कॉसेक इनवर्स माइनस एक्स बराबर कितना होगा। तो चालीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, चालीस का सॉरी डी ऑप्शन आपका सही होगा, माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इकतालीस नंबर क्वेश्चन मिलाइए। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है कि यदि ए जो है वो इतना दे दिया गया है, बी इतना दिया गया है, तो आपको ए बराबर बी है ये भी बोल दिया गया है, तो अल्फा का मान आपको निकालना है। तो इकतालीस का सी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही जो है आंसर हो जाएगा चार, अल्फा का मान कितना होगा यहाँ पर चार होगा। चलिए बयालीस नंबर क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। बयालीस नंबर टेन इनवर्स वन का मान कितना होगा, तो बयालीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, पाई बाई फोर आप याद रखेंगे। चलिए तैंतालीस नंबर क्वेश्चन में लाइए, पूछा जा रहा है कि cos into sec inverse x plus cosec inverse x, तो तैंतालीस का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन यानी कि जीरो आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं आपके चौवालीस नंबर क्वेश्चन को। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कॉस साइन माइनस साइन और कॉस जो है इसका डिटर्मिनेंट आपको बताना है। तो चौवालीस का यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो बी होगा, that means याद रखेंगे वन आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए पैंतालीस नंबर क्वेश्चन को मिला लीजिए, पूछा जा रहा है कि इंटीग्रेशन कॉस टू एक्स बट्टे sine x plus cos x का होल स्क्वायर डी एक्स, इसका वैल्यू क्या होगा। तो पैंतालीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, याद रखेंगे log into sine x plus cos x plus c आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए छियालीस नंबर क्वेश्चन को सभी साथ ही मिला लीजिए, पूछा जाए कि tan inverse root three minus cot inverse minus root three का मान कितना होगा। तो छियालीस का सी ऑप्शन आप याद रखेंगे माइनस पाई बाई टू आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन को देखिए, सैंतालीस नंबर क्वेश्चन में आपको ए दे दिया गया है तो ए स्क्वायर निकालना है। तो सैंतालीस का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, देखिए थ्री ए कितना होगा, थ्री ए यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, फास्ट में मिला लीजिए, क्या दिक्कत है, मिला लीजिए पूरा ताकि आपको पता चले कि भाई अपने कितना सही बना के आया कितना गलत बना के आया। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, vector A cross sorry vector A dot vector A बराबर कितना होगा। तो यहाँ पर आपका अड़तालीस का जो सही आंसर होगा वो सी होगा, याद रखेंगे सी ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, उनचास नंबर क्वेश्चन देखिए, यदि देख सकते हैं कि डिटर्मिनेंट वेक्टर ए बराबर टू और लेमडा वेक्टर ए एक जो है इकाई राशि है तो आपको लेमडा का मान बताना है। तो उनचास का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे वन बट्टे टू, ठीक है। चलिए देखते हैं पचास नंबर क्वेश्चन को, बस आप पचासी आपका बच गया है तो मिला ही लीजिए, क्या दिक्कत है। पचास नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जाए कि X vector I plus Y vector J plus Z vector K का नामांक है, नामांक मीन्स मॉडुलस आपको बताना है। तो पचास का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, that means याद रखेंगे root under x square plus y square plus z square. चलिए देखते हैं इक्यावन नंबर क्वेश्चन। इक्यावन नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि देख सकते हैं इंटीग्रेशन सेक एक्स बटे sec x plus tan x d x का मान कितना होगा। तो इक्यावन का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, that means याद रखेंगे tan x minus sec x plus के आपका सही आंसर होगा। बावन नंबर क्वेश्चन है Integration one minus cos two x बट्टे one plus cos two x d x का मान कितना होगा। तो बावन का जो आपका सही आंसर होगा वो बी हो जाएगा। That means याद रखेंगे tan x minus x plus k आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए सभी साथी मिलाएंगे अपने तिरपन नंबर क्वेश्चन को। Integration cot square x d x का मान आपको बताना है। तो तिरपन का सी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा, याद रखेंगे minus cot x minus x और प्लस के यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए चौवन नंबर क्वेश्चन को देख लीजिए, पूछा जा रहा है कि इंटीग्रेशन जीरो से थ्री एक्स डी एक्स का मान कितना होगा। तो चौवन का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा। That means याद रखेंगे नौ बट्टे दो आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए पचपन नंबर क्वेश्चन को देख लीजिए, पूछा जा रहा है कि integration zero to two x square plus one d x का वैल्यू क्या होगा। तो पचपन का बी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा, याद रखेंगे चौदह बट्टे तीन आप याद रखेंगे। छप्पन नंबर क्वेश्चन को मिला लीजिए, पूछा जा रहा है कि इंटीग्रेशन पाई बाई जीरो से pi by two cos x d x का मान कितना होगा। तो छप्पन का बी ऑप्शन आप याद रखेंगे, यहाँ पर आपका वन आपका बिल्कुल जो है सही आंसर हो जाएगा। चलिए मिला लीजिए, अब कुछ ही क्वेश्चन आपको मिलाना बाकी है। संतावन नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि integration zero to one d x by x plus one का मान कितना होगा। तो संतावन का ए ऑप्शन आप याद रखेंगे लॉग टू, लॉग टू आप याद रखेंगे। चलिए अंठावन नंबर क्वेश्चन को मिलाइए, पूछा जा रहा है कि integration zero to pi by two log cot theta into d theta का जो मान है वो कितना होगा। तो यहाँ पर आपका अंठावन का जो सही जो है आंसर हो जाएगा वो डी होगा, याद रखिए जीरो कितना होगा, जीरो हो जाएगा। चलिए उनसठ नंबर क्वेश्चन महत्वपूर्ण था, आपको आशा करते हैं कि आप लोग सही बना करके आए होंगे। इंटीग्रेशन पाई बाई टू पल माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू आपको कॉस एक्स डी एक्स का मान बताना है। तो उनसठ का जो यहाँ पर आपका सही जो है आंसर हो जाएगा वो ए होगा, that means याद रखेंगे दो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, साठ नंबर क्वेश्चन सभी साथ ही मिलाइए। यहाँ पर जो है कॉस थीटा बट्टे cos theta plus sine theta d theta का मान आपको बताना है। तो साठ का यहाँ पर आपका D option pi by four आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इकसठ नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है कि d by d x tan square x tan x square का मान कितना होगा। तो इकसठ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, that means याद रखेंगे टू एक्स सेक स्क्वायर और एक्स स्क्वायर। चलिए देखते हैं यहाँ पर आपके बासठ नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि d by d x root under cot x. तो बासठ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, देखेंगे माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स बट्टे रूट बट्टे टू रूट कॉट एक्स यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं आपके तिरसठ नंबर क्वेश्चन को। तिरसठ नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि d by d x sine inverse three x और आपको क्या करना है, देख सकते हैं कि माइनस चार टू दी पावर आपको दे दिया गया है, चार एक्स का पावर तीन दिया गया है। तो यहाँ पर आपको खाली स्थान में भरना है कि क्या होगा। तो तिरसठ का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, देखेंगे तीन बट्टे root under one minus x square आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए चौंसठ मिलाइए, पूछा जा रहा है कि d by d x sine sine root x का मान कितना होगा। तो चौंसठ का जो यहाँ पर आपका सही जो है आंसर हो जाएगा वो आपका डी होगा, that means याद रखेंगे वन बट्टे Two root x into cos root x, ठीक है। पैंसठ नंबर क्वेश्चन मिला लीजिए, पूछा जा रहा है कि d by d x two sine inverse x का मान कितना होगा। तो पैंसठ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा वो बी होगा, that means देखेंगे टू बटे one x plus x square. चलिए देखते हैं आपके छियासठ नंबर क्वेश्चन को, डी बाई डी एक्स और यहाँ पर लिमिट लगा हुआ है एक्स टू ए, एक्स का पावर एन माइनस ए का power n x minus a. तो छियासठ का यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो सी होगा, जीरो जीरो होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, सड़सठ नंबर क्वेश्चन का आंसर सभी साथी करेंगे, d by d x sine inverse root x plus cos inverse x का इसका मान कितना होगा, वैल्यू कितना होगा। तो यहाँ पर आपका जीरो आंसर जो है सही आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन आप यहाँ पर मिला सकते हैं, हंड्रेड परसेंट आपका सही आंसर है। चलिए देखते हैं यहाँ पर आपके अड़सठ नंबर क्वेश्चन को। अड़सठ नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि integration d by d x by x minus one का वैल्यू बताना है। तो अड़सठ का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन है, आप याद रखेंगे log x minus one plus के आपका सही आंसर होगा। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, अवकलन समीकरण d two y by d x square का पावर आपको तीन दिया गया है और इसमें आपको कोटि बताना है कि इसका कोटि कितना है। तो उनसठ का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन यानी कि दो है, इसका कोटि कितना है, दो कोटि हैं, ये आप याद रखने की कोशिश करेंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पर आपके सत्तर नंबर क्वेश्चन को, बस कुछ ही क्वेश्चन आप बच गया तो आप लोग जरूर मिला लीजिए। इंटीग्रेशन एक्स का पावर फोर माइनस वन बट्टे x square plus one d x का मान आपको बताना है। तो सत्तर का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, एक्स का पावर तीन प्लस बट्टे में तीन, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि माइनस एक्स और बट्टे में क्या है आपका प्लस के ले रखा है। तो सत्तर का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन जो आपका सही है, सॉरी सत्तर का डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। चलिए इकहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, इकहत्तर नंबर क्वेश्चन में आपको क्या किया गया, बोला गया कि ओमेगा जो है जीरो के बराबर नहीं है और ओमेगा क्यू का मान वन है तथा ये आपको दे दिया गया डिटर्मिनेंट बराबर जीरो, तो इस स्थिति में आपको एक्स का मान निकालना है। तो इकहत्तर का ए ऑप्शन ये आपके जीरो हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बहत्तर नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। अटैक कीजिए बहत्तर नंबर क्वेश्चन के ऊपर, पूछा जा रहा है कि यदि ए बराबर ये आपको दे दिया गया मैट्रिक्स और ए प्लस ए डैश बराबर आई टू, तो अल्फा का मान आपको बताना है। तो इसी स्थिति में आपका बहत्तर का बी ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा, पाई बाई थ्री आप याद रखेंगे। चलिए देखते हैं आपके तिहत्तर नंबर क्वेश्चन को मिला लीजिए फास्टली, कुछ ही आपका बच गया है। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि ए एक वर्ग आव्यूह हो तो ए प्लस ए डैश अवयव होगी। तो यहाँ पर आपका तिहत्तर का जो ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे सममित अवयव होगा। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन को देख लीजिए, पूछा जा रहा है कि यदि ए ये आपको दे दिया गया मैट्रिक्स बी मैट्रिक्स, तो ए स्क्वायर बराबर बी है, ये भी बोल दिया गया, तो लैम्डा का मान आपको क्या करना है बताना है। तो तिहत्तर के बाद आपका चौहत्तर का जो बी ऑप्शन है एक आपका सही आंसर हो जाएगा। जिस भी स्टूडेंट का ये कॉपी है उन्होंने सही आंसर टिक किया है, ये भी आप याद रख सकते हैं। चलिए देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर आपके पचहत्तर नंबर क्वेश्चन को। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर आपसे पूछा है कि यदि ए बराबर वन जीरो जीरो वन तो आपको क्या करना है, बताना है कि निम्नलिखित में कौन इसके आधार पर सही हो जाएगा। तो ए ऑप्शन आप याद रखेंगे, ए इनवर्स, ठीक है, ए का जो है अस्तित्व है, ए इनवर्स का अस्तित्व है, ये आप याद रखेंगे। चलिए छिहत्तर नंबर क्वेश्चन को मिलाइए, पूछा जा रहा है कि किसी तल पर लंब इकाई दर जो है सदिश की संख्या है, तो छिहत्तर का ए ऑप्शन ही जी ई वन आप याद रखेंगे। चलिए सतहत्तर नंबर क्वेश्चन को मिला लीजिए, पूछा जा रहा है कि यदि वेक्टर ए बराबर two vector I minus J vector J plus two vector के बराबर, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि vector B is equal to minus I plus J minus K, तो आपको निम्नलिखित में से कौन सा सही ऑप्शन होगा ये आपको बताना है। तो सतहत्तर का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन जो है सही होगा, देखेंगे vector A dot vector B is equal to minus five, ठीक है। चलिए यहाँ पर देख लीजिए, जो भी साथी लाइक नहीं किए तो लाइक के बटन को जरूर दबा दीजिए। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि vector A vector A vector A तीन बार लिया गया तो इसका वैल्यू क्या होगा। तो अठहत्तर का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, वेक्टर ए ही होगा। ओके, चलिए यहाँ पर आप उनासी नंबर क्वेश्चन को देखिए, vector I cross vector K का मान आपको क्या करना है बताना है। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन माइनस जे सही आंसर हो जाएगा। ये सब तो डायरेक्ट फार्मूला पूछ लिया गया, सिंपल से क्वेश्चन पूछा गया है, तो आप ध्यान से मिला लीजिए। Vector A cross vector B का मान आपको बताना है। तो अस्सी का यहाँ पर आपका B option minus vector B गुने वेक्टर बी आप याद रखेंगे। चलिए इक्यासी नंबर मिला लीजिए, पूछा जा रहा है कि integration zero to one e to the power x d x का मान आपको बताना है। तो इक्यासी का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे ई माइनस वन आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए बिरासी नंबर मिला लीजिए, पूछा जा रहा है कि d by d x into limit x से जीरो कॉस थ्री एक्स का मान बताना है। तो बिरासी का डी ऑप्शन यानी कि जीरो आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखेंगे यहाँ पर आपके तिरासी नंबर क्वेश्चन को। तिरासी नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि d by d x root x का मान कितना होगा। तो तिरासी का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन याद रखेंगे, वन बट्टे टू रूट एक्स आप याद रख सकते हैं। चलिए चौरासी नंबर क्वेश्चन का आंसर कीजिए, पूछा जाए कि sec cos inverse two x plus sine inverse two x बराबर कितना होता है। तो चौरासी का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन होगा, देखेंगे पाई बट्टे टू। केवल मिलाते चलिए फास्टली और ये देखिए कि आपका कितना सही बन के आया है। साइन इनवर्स एक्स और माइनस एक्स बराबर कितना होगा। तो पचासी का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, देखेंगे माइनस साइन इनवर्स एक्स आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं छियासी नंबर क्वेश्चन को, पूछा जा रहा है कि कॉट इनवर्स वन बाई एक्स बराबर क्या होगा। तो ये सब फार्मूला है। छियासी का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही जो है हो जाएगा। एक मिनट रुकेंगे, हाँ टेन इनवर्स एक्स आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए कुछ क्वेश्चन ही बच गया है, दस बारह क्वेश्चन और है तो उसको देख लीजिए। सतासी नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जाए कि टेन टू पैंतीस सात का डिटर्मिनेंट आपको क्या करना है बताना है।
तो सतासी का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, याद रखेंगे जीरो। इसका डिटर्मिनेंट कितना होगा, जीरो होगा। अठासी नंबर क्वेश्चन को देखिए, पूछा जा रहा है कि मैट्रिक्स इतना प्लस इतना बराबर कितना होगा। तो प्लस में आप लोग सिंपली जानते हैं कि क्या करना होता है, जोड़ना होता है। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर जो है हो जाएगा वो अठासी का डी होगा। That means याद रखेंगे वन वन, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पर आपके जो है नवासी नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि d by d x x to the power x five to the power x. तो नवासी का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, देखेंगे, देख सकते हैं कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल five to the power x into log e five आपका सही आंसर हो जाएगा। नब्बे नंबर क्वेश्चन फास्टली मिला लीजिए, integration alpha to beta phi x d x और यहाँ पर integration alpha to beta phi x d x का मान आपको बताना है, ठीक है। तो नब्बे का जो यहाँ पर आपका सही जो है आंसर हो जाएगा वो सी होगा, that means याद रखेंगे जीरो। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, इक्यानवे नंबर क्वेश्चन देखिए, यदि vector A perpendicular vector B तो आपको vector A dot vector B का मान बताना है। तो इक्यानवे का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन जीरो आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं आपके बिरानवे नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है बिरानवे नंबर क्वेश्चन के द्वारा कि vector I into vector J into vector K बराबर क्या होगा। तो बिरानवे का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, that means one आप याद रखेंगे। चलिए देखते हैं तिरानवे नंबर क्वेश्चन मिला लीजिए, पूछा जा रहा है कि integration log x d x का मान कितना होगा। तो तिरानवे का यहाँ पर जो आपका सही जो है आंसर हो जाएगा वो आपका ए होगा, that means याद रखेंगे one by x plus K आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और चौरानवे नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, ध्यान से समझने की जो है कोशिश कीजिएगा और फास्टली आप लोग मिला लीजिए। चौरानवे नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं, चौरानवे नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है एन कैप स्क्वायर का मान कितना होगा। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन वन होगा, ये आप याद रखेंगे वन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पंचानवे नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, क्या पूछा जा रहा है कि एक सरल रेखा एक्स वाई जेड अक्ष के धन दिशा के साथ अल्फा बीटा और गामा कोण बनाती हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा सही है। तो पंचानवे का डी ऑप्शन आप याद रखेंगे, cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma बराबर वन आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और छियानवे नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। छियानवे नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा है कि सरल रेखीय टू एक्स बराबर थ्री वाई बराबर माइनस जेड और छः एक्स माइनस वाई बराबर माइनस चार जेड के बीच का कोण है। तो छियानवे का A option pi by two आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए संतानवे नंबर क्वेश्चन को देख लीजिए। संतानवे नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा है कि यदि A comma B comma C तीन स्वतंत्र घटनाएं हैं तो आपको निम्नलिखित में से कौन सही होगा ये आपको बताना है। तो ए ऑप्शन ही यहाँ पर आपका सही होगा, P इंटू ए बी सी बराबर P into A plus P into B plus P into C आपका सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर आपके अंठानवे नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि P A plus P A dash बराबर कितना होगा। तो अंठानवे का जो है यहाँ पर आपका सही आंसर है वो बी होगा, that means याद रखेंगे वन, ठीक है। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है कि one minus P into A intersection B आपको बताना है, ठीक है। तो निन्यानवे का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन जो है सही आंसर हो जाएगा, P into A union B आपका सही आंसर होगा। चलिए लास्ट सौ नंबर क्वेश्चन को देख लीजिए, पूछा जा रहा है कि z is equal to three x plus चार वाई का अधिकतम मान जांच की अवरोध x plus y less than and equal to four आपका तो इसमें है, ये क्या है? तो 100 का जो है यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, राइट में याद रखेंगे 16, यहाँ पर आपका 16 बिल्कुल जो है सही आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपका 100 क्वेश्चन पूरा 100% सही हमने बताने को कोशिश किया और इस तरह से इस पर आपको सभी सब्जेक्ट के आंसर की 100% सही आंसर के साथ दिया जाएगा, ठीक है, कोई भी उसमें गलती नहीं होगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में घंटी का निशान आएगा उस पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।